Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, अगर आप बिगनर हैं तो आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम पता करने वाले हैं कि कैसे जो है हम हमारी कैपिटल को बचा सकते हैं। क्योंकि काफ़ी बार ये देखा गया है कि एक्सपायरी वाले दिन जो है कैपिटल जो होती है, जो बेसिकली हम इन्वेस्ट करते हैं, वो डबल भी हो जाता है। और कभी कभार ऐसा भी होता है कि छोटे से लॉस के चक्कर में जो हम लॉस है वो रिकवर करने के चक्कर में और बड़ा लॉस करके बैठ जाते हैं। तो उस चीज़ का जो है मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे एग्जाम्पल भी लेके आई हूँ, ताकि आप लोगों को समझ आ सके कि आप लोगों को क्या करना है क्या नहीं करना है। तो वीडियो को पूरा देखना, समझना, सीखना स्पेशली बिगिनर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलते हैं वीडियो के अंदर। तो फ्रेंड्स, हम लोग मार्केट में क्या देखते हैं? हम बेसिकली देखना चाहते हैं कि हमें जो है मार्केट में किस तरीके के मूव आए। बेसिकली जो हमें ये रेड कैंडल्स मिल रही हैं इस तरीके की आए, इस तरीके के मूव भी हम लोग कैप्चर करना चाहते हैं। लेकिन हम कौन सी मूव नहीं चाहते हैं वो होती है साइडवेज की। अगर आप देखें तो आज थर्सडे था, थर्सडे को आज हमें जो है मार्केट साइडवेज देखने को मिला। कितने पॉइंट्स की मूव हुई मैं आप लोगों को एक बार अच्छे से मेजर करके इसको दिखा देती हूँ। बेसिकली इस रेंज में था आज मार्केट और कितने पॉइंट्स की जो है मार्केट में मूव दिखाई तो लगभग 44 पॉइंट्स की। अगर आप इसको बिल्कुल एंड पे अगर आप बाय करते हैं और फिर आप इसको बिल्कुल टॉप पे सेल करते हैं तब तो आप एक अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं, मतलब ठीक ठाक, वो भी अच्छा नहीं बोलूँगी मैं। लेकिन अगर आप कहीं पे भी बीच में लेते हैं तो आपका जो है स्टॉप लॉस या फिर लॉस होना पक्का है, ठीक है। तो यहीं पर ऐसे ही आज जो है मैं आप लोग के लिए एक एग्जाम्पल लेके आई हूँ। यहाँ पे आप देखिए, इन्होंने जो है अपनी हमारे साथ पोजीशन शेयर की है, जहाँ इन्होंने 1400 जो है अपनी क्वांटिटी रखी है और इन्हों का लॉस हो गया है 17,000 का। इन्होंने ये शेयर किया, 17,000 का लॉस होने के बाद भी ये हमारे साथ क्या शेयर कर रहे हैं वो मैं आप लोगों को आगे दिखाती हूँ। चल लेते हैं हम हमारे चैट ग्रुप में। तो यहाँ देखिए, इसके बाद इनका क्या है कि क्या आप हेल्प कर सकते हैं, मतलब इनका ये है कि लॉस लिमिट हो चुकी है लेकिन फिर भी इनको ये चाहिए कि मैं और trade लूँ। फिर उसके बाद मैंने इनको क्या सजेस्ट किया है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देती हूँ कि आप लोग क्या क्या करिए, रेस्ट करिए, मूवी देखिए, घूमने जाइए और कुछ भी नहीं है तो सो जाओ ना, वो बेटर है बड़ा बजाय इसके कि आप जो है अपना लॉस और बढ़वाएं। क्योंकि जैसे कि मैं आपको पहले भी बताती आई हूँ कि हमारा लॉस लिमिट हो जाती है तो फिर उसके बाद हमारा लॉसेज और बढ़ते ही हैं। जैसे कि आप ये देखें तो ये जो है रेगुलर हमारे साथ अपने जो है प्रॉफिट शेयर करते आए हैं, लगभग इनके प्रॉफिट जो है वो होते ही हैं। लेकिन आज के दिन अगर आप देखें तो इनका पहला जो है वो लॉस हुआ, उसके बाद इनका प्रॉफिट हुआ है, वरना और दिन अगर हम देखें तो पहले ही इनका प्रॉफिट होने के बाद ये अपनी trade बंद कर देते हैं। हो सकता था कि नेक्स्ट trade में भी इनका लॉस हो, जिसका जो है 6000 की जगह है यहाँ पे इनका 10,000 लॉस हो जाता, तो ये क्या करते? तो वही चीज़ जो है वो हमें नहीं करनी है कि लिमिट ख़त्म हो चुकी है तो हमें मार्केट को बंद कर देना है, वहीं पर ही बैठ जाना है, कुछ भी और कर लीजिए लेकिन मार्केट को मत देखिए, क्योंकि रिकवरी की साइड जाएंगे तो हमारे लॉसेज जो है वो बढ़ते ही हैं, कभी भी कम नहीं होते हैं।
तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देखें कि मार्केट खत्म होने के बाद इन्होंने हमारे साथ ये वाला स्क्रीनशॉट भी शेयर किया, जहाँ इनका अगर आप पहले सत्रह हज़ार था, उसके बाद लॉस देखें तो अट्ठाईस हज़ार हुआ। बेसिकली इन्होंने अपना लॉस बढ़ाया ही है, चार्जेस और बढ़ाए ही हैं और कुछ नहीं किया है मार्केट को देख के। इन्होंने बात नहीं मानी तो इनका ये हुआ। इसीलिए मैं आपको हमेशा से यही सजेस्ट करती आई हूँ कि आप जो है अगर आपकी लॉस लिमिट हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो आप जो है अपने फ़ोन को बंद कर दीजिए, लैपटॉप को बंद कर दीजिए, मार्केट को बंद कर दीजिए, कुछ भी और कर लीजिए, क्योंकि आज नहीं तो फिर कल तो हमारे पास दिन है ही, लेकिन लिमिट अगर आज आपकी ख़त्म हो गई तो फिर आप कल क्या करेंगे। और इन्होंने अपनी कैपिटल जो है वो पूरी ही ख़त्म कर दी है, जैसा कि इन्होंने बताया इनके पास सिर्फ अब बारह हज़ार बचे हैं। तो आप लोगों को ऐसा नहीं करना है।
तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को सबको समझ में आ गया होगा। फटाफट से छोटा सा रिवीजन और कर लेते हैं। तो आप लोगों को वीडियो से क्या सीखने को मिला कि हमें जो है हमारा जो लॉस लिमिट है वो फिक्स रखनी है, उसे कभी भी बढ़ाना नहीं है। जितनी हमारी लिमिट है वहीं पर ही अगर वो कंप्लीट हो चुकी है तो सिस्टम को बंद कर दीजिए, कुछ भी और काम देख लीजिए, लेकिन हमें दोबारा मार्केट को नहीं देखना है। क्योंकि अगर आप आज के दिन ही जो है बड़ा लॉस करके बैठ जाएंगे तो अगले दिन का क्या करेंगे, अगले दिन मार्केट को देखेंगे, वो भी नहीं देखा जाएगा। तो ऐसे ही करके आप जो है अपने लॉसेस बढ़ाते जाएंगे। तो इसीलिए लॉस लिमिट थोड़ी थोड़ी रखिए, आपका जो दिमाग है वो भी शांत में रहेगा और आपका जो टेंशन है बेसिकली वो भी कम रहेगी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Thank you and please subscribe my channel.